आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ बहुत ही टेस्टी, हेल्दी और चटपटा ऐसा नाश्ता जिसे आप जब चाहे तब बनाकर खा सकते हैं। इसके लिए यहाँ पर हमने कढ़ाई में लिया है एक छोटी चम्मच घी। अब यहाँ पर मैंने ये दो मुट्ठी भर कर लिए हैं मखाने। इसे भी हमें अच्छे से रोस्ट करना है। इन्हें इतना रोस्ट करना है कि हल्के क्रंची हो जाएं और इनका जो भी सॉफ्टनेस है वो ख़त्म हो जाए, जो भी इसके अंदर मॉइस्चर है वो निकल जाएगा। तो लो फ्लेम पर आप इसे अच्छी तरह से भून लें। तो ये देखिए बढ़िया से हमारे जो मखाने हैं वो हल्के से गोल्डन हो गए हैं, क्रिस्प हो गए हैं। इस तरह से हाथों से जब आप तोड़ेंगे तो वो टूट जाएंगे। तो बिल्कुल इसी तरह से हमें रखना है। अब यहाँ पर हमने एक बाउल लिया है, इसमें हमने लिया है वन फोर्थ कप दही। दही को हमने फेंट लिया है, इसमें डाल देंगे हमारे मखाने, साथ में डाल देंगे नमक स्वाद अनुसार, लाल मिर्च पाउडर आधी छोटी चम्मच के लगभग, साथ में इसमें डाल देंगे थोड़ा सा हम गरम मसाला या फिर चाट मसाला। इन्हें हमें अच्छे से मिक्स करना है। मखानों को हमने यहाँ पर ये बेस बना लिया है, क्योंकि हम यहाँ पर मखाने की ही चाट बना रहे हैं। अगर आप चाहें तो उबले हुए आलू का इस्तेमाल भी इसमें कर सकते हैं, हम केवल मखाने का इस्तेमाल ही करेंगे। तो ये देखिए बढ़िया से हमारे मखाने जो है वो दही के साथ कोट हो गए हैं। आप चाहें तो ज़्यादा क्वांटिटी में भी दही का इस्तेमाल कर सकते हैं। अब ये मखानों को हम एक प्लेट में ट्रांसफ़र करेंगे क्योंकि हमें यहाँ पर सर्व करना है। तो सभी मखानों को हम प्लेट में डाल देंगे। अगर आप ज़्यादा क्वांटिटी में ज़्यादा लोगों के लिए बना रहे हैं तो उतनी प्लेट में आप इसे सर्व कर लें। यहाँ पर मैं प्याज और जो टमाटर, धनिया, मिर्ची है वो सब ऊपर से असेंबल करूँगी। आप चाहें तो इसी के साथ भी मिक्स कर सकते हैं। हम ऊपर से डालेंगे जिससे कि ये देखने में और भी ज़्यादा लुक वाइज अच्छा लगेगा। तो सभी मखानों को हमने इस तरह से सेट कर लिया है। अब हम इसमें डालेंगे कटे हुए बारीक टमाटर। तो ये टोटली ऑप्शनल आपके ऊपर है कि आपको कैसा इसे बनाना है। अगर आप इसे व्रत के हिसाब से बना रहे हैं तो आप इसमें लाल मिर्च स्किप कर दें, प्याज स्किप कर दें, तो ये व्रत में भी खाने वाला हो जाएगा। और नमक की जगह पर आप यहाँ पर सेंधा नमक का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो इसी तरह से हमने बारीक कटी हुई प्याज का इस्तेमाल भी किया है। तो जितना आपको पसंद हो उस हिसाब से आप डाल सकते हैं असेंबलिंग करते समय। अब यहाँ पर हमने ये ग्रीन चिली ली है, तो लाल मिर्च बहुत तीखी वाली नहीं है, तो अपनी आवश्यकता के अनुसार आप यहाँ पर तीखी वाली हरी मिर्च भी ले लें। अब हम इसमें डालेंगे चॉप किया हुआ धनिया, तो क्योंकि धनिया डालने से काफ़ी रिफ्रेशिंग होता है और टेस्टी भी बन जाता है। यहाँ पर मैंने फलारी चिवड़ा लिया है, आप इसकी जगह पर कोई भी नॉर्मल सेव या फिर नमकीन ले सकते हैं, इससे थोड़ा और क्रंची हो जाता है ये। तो देखिए बहुत ही इजी वे पे टेस्टी यमी चटपटा सा हमारा मखाना चाट बनकर तैयार हो गया है। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें। मैं मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, thanks for watching.